Hello guys welcome back to the channel. Start करते हैं GFG के आज की वीडियो। GFG के आज की प्रॉब्लम का नाम है Enemy. Medium लेवल की प्रॉब्लम है और ट्रस्ट मी गाइस बहुत ही ज़्यादा सिंपल प्रॉब्लम है, घबराने वाली कोई बात नहीं है। तो सबसे पहले अपन देख लेते हैं कि इस क्वेश्चन में अपने को गिवन क्या क्या है और ये क्वेश्चन अपने को क्या कहना चाह रहा है। इस क्वेश्चन में ना अपने को एक ग्रिड गिवन है जो एन क्रॉस एम साइज़ की है, ठीक है, जिसको अपन Geek Land भी बोल सकते हैं। अब इस Geek Land के अंदर k enemies खड़े हैं, मतलब k enemies के पोजीशंस के अलग अलग पोजीशंस पे खड़े हैं, ठीक है। और एक Enemy जहाँ पे भी खड़ा है ना, वो उसके कोरस्पॉन्डिंग पूरी रो और पूरी कॉलम को ब्लॉक कर देता है, मतलब उधर कोई भी एंटर नहीं कर सकता। तो ऐसी के पोजीशंस पे होगा क्योंकि के अलग अलग पोजीशंस पे अपने एनिमीज खड़े हैं, तो वो के अलग अलग रोज और के अलग अलग कॉलम्स को ब्लॉक कर देंगे, ठीक है। तो अपने पास बाकी जितना भी एरिया बचा है ना जो ब्लॉक नहीं है, उसके अंदर से अपने को लार्जेस्ट एरिया रिटर्न करना है। मतलब अपना क्वेश्चन क्या है, अपने को लार्जेस्ट एरिया ऐसा उस ग्रिड में से रिटर्न करना है जो कि ब्लॉक नहीं है, ठीक है। तो अगर अपन इस एग्जाम्पल से अच्छे से समझने की कोशिश करें तो इस एग्जाम्पल के अंदर अपने को एन भी टू गिवन है और एम भी टू गिवन है, ठीक है। तो अपनी ग्रिड हो गई टू क्रॉस टू की, ठीक है, और उसके अंदर सिर्फ एक ही Enemy खड़ा है जो कि टू कॉमा टू पोजिशन पे खड़ा है। तो अगर अपन इसको देखें तो ये अपनी ग्रिड है टू क्रॉस टू की और इधर टू कॉमा टू वाली पोजीशन पे अपना Enemy खड़ा है, मतलब अपना Enemy यहाँ पे खड़ा है, ठीक है। अब इस Enemy ने क्या किया, इसके कोरस्पॉन्डिंग पूरी रो को, मतलब इस वाली रो को जहाँ पे वो खड़ा है और इस वाले कॉलम को जहाँ पे वो खड़ा है उसको ब्लॉक कर दिया, ठीक है। मतलब यहाँ पे कोई एंटर नहीं कर सकता। अब अनब्लॉक्ड एरिया कौन सा है अपना, अनब्लॉक्ड एरिया सिर्फ इतना सा है, मतलब ये सिर्फ एक यूनिट एरिया है जो अनब्लॉक्ड है और यही अपना मैक्सिमम एरिया हो सकता है क्योंकि इसके अलावा तो सारे एरियाज ब्लॉक्ड ही हैं, ठीक है। तो यही अपना आंसर हो जाएगा। तो अपना एक यूनिट एरिया ही मैक्सिमम एरिया जो ब्लॉक नहीं होगा, तो यही आंसर है। अब अगर अपन नेक्स्ट एग्जाम्पल देखें तो नेक्स्ट एग्जाम्पल में अपने को थ्री क्रॉस थ्री की ग्रिड गिवन है जहाँ पे एक enemy three comma three position पे खड़ा है। तो एक Enemy है अपना, वो यहाँ पे थ्री कॉमा थ्री वाली पोजीशन पे खड़ा है, ठीक है। तो उसने क्या किया, उसने इस वाले पूरे रो को ब्लॉक कर दिया और इस वाले पूरे कॉलम को ब्लॉक कर दिया, ठीक है। अब अपने पास फ्री कौन सा एरिया पड़ा है, अनब्लॉक्ड कौन सा एरिया पड़ा है, ये पूरा एरिया अपने पास अनब्लॉक्ड है, ठीक है। ये वाला पूरा एरिया अनब्लॉक्ड है। अब इसका साइज़ क्या है, क्योंकि यही मैक्सिमम और यही ओनली एरिया है जो अनब्लॉक्ड है, तो इसका साइज़ क्या है, इसका साइज़ है फोर और फोर ही अपना मैक्सिमम साइज़ होगा जो अनब्लॉक्ड एरिया का होगा, इसलिए अपन ने फोर रिटर्न कर दिया, ठीक है। बट इसके अंदर एक और केस हो सकता है, इसके अंदर ये भी केस हो सकता है कि Enemy अपना थ्री कॉमा थ्री पे, मतलब एक और पोजीशन, इस वाली पोजीशन पे लेट सपोज खड़ा हो, सॉरी गाइस, इस वाली पोजीशन पे अगर वो खड़ा होगा।
तो वो इस वाले रो को और इस वाले मतलब इस वाले कॉलम को और इस वाली रो को ब्लॉक करेगा, ठीक है। तो अपने पास दो फ्री एरियाज बचे हैं, एक तो ये वाला और एक ये वाला, दोनों की ही साइज टू है, ठीक है। तो अपन कोई सा भी एरिया चूज करें, बट यही मैक्सिमम एरिया, मतलब टू, टू, अ, यूनिट एरिया ही मैक्सिमम होगा जो, अ, फ्री होगा, ठीक है। तो अपन टू ही रिटर्न कर देंगे, टू अपन रिटर्न कर देंगे उस केस में, ठीक है। और अगर Enemy यहाँ पे खड़ा हुआ, लेट सपोज Enemy यहाँ पे खड़ा हुआ, तो वो इस वाले कॉलम को, इस पूरे कॉलम को और इस पूरी रो को ब्लॉक करेगा। तो अपने पास चार एरिया बच गए एक एक यूनिट के, एक तो ये वाला, एक ये वाला, एक ये वाला और एक ये वाला एरिया बच गया जो अनब्लॉक्ड है। तो सारे सब, सबकी ही साइज वन यूनिट है, ठीक है। तो अपन कोई सा भी एरिया ले ले, सबकी ही साइज वन यूनिट है। अपने को तो लार्जेस्ट एरिया रिटर्न करना था जिसकी, अ, साइज वन यूनिट ही है, तो अपन वन रिटर्न कर देंगे। तो अपने को आई सपोज क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया है, ठीक है। अपने को क्वेश्चन एक बार समझ में आ गया है, तो अब अपन इसके अप्रोच की तरफ बढ़ते हैं कि अपन इसके अप्रोच कैसे बिल्ड करेंगे। तो इसके अप्रोच बिल्ड करने के लिए मैंने ये वाला एग्जाम्पल ले लिया है, ठीक है। अगर अपन इस वाले एग्जाम्पल पे स्टिक रहे तो, अ, इसके अंदर अपनी रोज़ कितनी है, अपने पास चार रोज़ हैं और मतलब अपने पास चार रोज़ है और नौ कॉलम्स हैं, ठीक है। और अपने दो एनिमीज़ खड़े हैं इनके ऊपर। दो एनिमीज़ कहाँ कहाँ पे खड़े हैं, एक तो खड़ा है टू कॉमा वन पे, मतलब इधर मैंने जीरो बेस्ड इंडेक्सिंग ली है, इधर वन बेस्ड इंडेक्सिंग चल रही थी इसलिए इसको अपन ने थ्री कॉमा थ्री बोला था, ठीक है। इधर मैंने जीरो बेस्ड इंडेक्सिंग ली है, तो जीरो बेस्ड इंडेक्सिंग में क्या होता है, अपन जीरो से चालू करते हैं काउंट करना, और इधर होगा वन से चालू होगा काउंट होना, तो वन टू और थ्री होता है, और इधर भी वन टू और थ्री हो जाएगा, तो ये थ्री कॉमा थ्री वाली कॉलम हो जाती है। बट इधर मैंने जीरो बेस्ड इंडेक्सिंग ली है, तो जीरो बेस्ड इंडेक्सिंग में क्या होगा, जीरो से लेके एन माइनस वन तक चलता है, तो जीरो वन टू थ्री। अपनी इधर चार तो कॉलम थे, लेकिन अपन ने उसको one two three four mark करने की जगह zero one two three mark कर दिया। और सिमिलरली अपन जीरो से लेके एट नाइन रोज को मार्क कर देते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर क्या हुआ, इसके अंदर पहला Enemy अपना टू कॉमा वन पे खड़ा है, तो टू कॉमा वन कौन सा होगा, सेकेंड रो और फर्स्ट कॉलम। सेकेंड रो और फर्स्ट कॉलम अपनी ये है, तो अपना फर्स्ट Enemy यहाँ पे खड़ा है और सेकेंड Enemy अपना थ्री कॉमा थ्री पे खड़ा है, मतलब थर्ड रो और थर्ड कॉलम पे खड़ा है, ठीक है। तो अपना सेकेंड Enemy यहाँ पे खड़ा है। अब अपना फर्स्ट Enemy यहाँ पे खड़ा है, तो इस पूरी रो को, मतलब इस पूरे कॉलम को, सेकेंड फर्स्ट कॉलम को और सेकेंड रो को ब्लॉक कर देगा, ठीक है।
और अपना जो दूसरा Enemy यहाँ पे खड़ा है वो इस पूरी कॉलम को और इस पूरी रो को ब्लॉक करेगा, ठीक है। तो अपने पास कितने एरियाज बच गए? अपने पास एक तो ये वाला एरिया बचा है, एक अपने पास ये वाला एरिया बचा है और एक अपने पास ये पूरा एरिया बचा है। इनके अंदर से ऑफ कोर्स ये वाला एरिया सबसे बड़ा है, क्योंकि इसके अंदर तो अपन को दिख रहा है कि दो यूनिट एरिया ही है, लेकिन इसके अंदर बहुत बड़ा एरिया है। टू तो अपने पास रोज हैं और फाइव कॉलम्स हैं, तो टू इंटू फाइव टेन अपना एरिया हो गया, ठीक है। तो टेन डेफिनेटली टू से बड़ा है, इसलिए अपन टेन रिटर्न कर देंगे इस आंसर के अंदर, ठीक है। ये तो ये क्वेश्चन सॉल्व करना हो गया। अब इसको अपन ने सॉल्व कर लिया है तो अपन देख लेते हैं कि इस क्वेश्चन की अप्रोच क्या रहेगी, मतलब इसको एक्चुअल में कैसे करेंगे अपन। इसको एक्चुअल में करने के लिए अपन क्या करेंगे, अपने को मालूम है कि जिस कॉलम या जिस रो पे वो Enemy खड़ा है उस पूरी कोरस्पॉन्डिंग रो और उस पूरे कोरस्पॉन्डिंग कॉलम को वो ब्लॉक कर देता है। तो अपने को ज़रूरत है क्या पूरी की पूरी ग्रिड बनाने की? अगर पूरा अपन एक एरे ले लें जो अपन रोज़ को डेडिकेट कर दें, मतलब रोज़ कितनी अपने पास चार है, तो फोर साइज़ का अपन एक कॉलम बना ले, मतलब एक एरे बना लें और उसको बोल दें कि ये अपना रो वाला एरे है, ठीक है। और एक और एरे बना लें, सॉरी गाइस, एक और एरे बना लें नाइन साइज़ का, एक और एरे अपन बनाए नाइन साइज़ का। हाँ, ये नाइन साइज़ का कॉलम है, ठीक है, और ये फोर साइज़ की रो है, मतलब अपने पास ये पूरी ग्रिड बन गई, ठीक है। अब अपने को करना क्या है, अपनी टू कॉमा वन के ऊपर Enemy खड़ा है, मतलब सेकेंड रो और फर्स्ट कॉलम के ऊपर अपना Enemy खड़ा है, मतलब ये क्या सेकेंड रो को ब्लॉक कर रहा है तो अपन इस एरे की सेकेंड पोजीशन को ब्लॉक कर देते हैं, ठीक है, और फर्स्ट कॉलम को ब्लॉक कर रहे हैं तो अपन इसको ब्लॉक कर देते हैं। अब नेक्स्ट Enemy क्या है, थ्री कॉमा थ्री पे खड़ा है, मतलब वो थर्ड रो को और थर्ड कॉलम को ब्लॉक कर रहा है, ठीक है। तो अपनी ये ये दोनों पोजीशंस पे ब्लॉक्ड है कॉलम और रो के, ठीक है। तो अपन देखेंगे कि अपना मैक्सिमम कौन सा कौन सा रो फ्री है, मतलब कितने रोज फ्री है मैक्सिमम एक साथ कंटिन्यूस में। तो अपने दो रोज फ्री हैं और कंटिन्यूस में कितने कॉलम्स फ्री हैं, पाँच कॉलम्स फ्री हैं, ठीक है। दो रोज अपनी कौन कौन सी फ्री है, ये दो।
ठीक है, और कॉलम्स अपने कौन कौन से फ्री हैं? ये पाँच ये पाँच कॉलम्स फ्री है ना अपने, ठीक है। तो अब इन दोनों का इंटरसेक्शन क्या हो गया? इन दोनों का इंटरसेक्शन ये वाला पूरा एरिया हो गया, जो कि अपना मैक्सिमम एरिया था, ठीक है। तो अगर अपन इन दोनों को इंटू करते हैं फाइव इंटू टू को, तो अपना टेन बन जाएगा, ठीक है। यही अपना सोल्यूशन हो सकता है। अगर अपन इस वाले केस में भी अप्लाई करके देखें तो इस वाले केस में अपना क्या था, थ्री कॉमा थ्री की ग्रिड थी, तो अपन क्या करते हैं, मतलब टू कॉमा टू की ही ग्रिड होगी इधर, थ्री क्रॉस थ्री की, तो थ्री रोज हैं अपने पास और थ्री ही कॉलम्स हैं, ठीक है। तो अगर अपना Enemy इधर खड़ा है थ्री क्रॉस थ्री पे, तो थ्री अपना मतलब रो जो है उसका कोरिस्पॉन्डिंग वो भी थ्री है, तो वो इसको भी ब्लॉक कर देगा और थर्ड कॉलम को भी ब्लॉक कर देगा, ठीक है। तो अपने कितने रोज एक साथ फ्री हो गए, मतलब मैक्सिमम कंटिन्यूस रोज कितने फ्री हैं, टू, और मैक्सिमम कंटिन्यूस कॉलम्स कौन से फ्री हैं, टू, ठीक है। रोज कौन सी थी, दो जो फ्री थी, दो रोज ये थी जो फ्री थी, और दो कॉलम्स कौन से थे जो फ्री थे, ये सारे कॉलम्स थे। अब इन दोनों का इंटरसेक्शन क्या हो गया, इंटरसेक्शन वाला एरिया ये था, ठीक है, कंटिन्यूस में जो फ्री था जिसका साइज फोर था, और इधर से भी अपने को टू इंटू टू कितना मिल रहा है, फोर, ठीक है, तो ये भी सही है। इस वाले एग्जाम्पल में अपन देखें तो अपना Enemy यहाँ पे खड़ा था, अगर अपन रोज और कॉलम्स बनाने गए तो ये वाली रो थी और ये वाला कॉलम था, ठीक है। तो अपना टू टू कॉमा टू पे खड़ा है, तो अपने को इसको ब्लॉक करना है, इसको ब्लॉक करना है, ठीक है। तो अपना कितने मैक्सिमम रोज फ्री हैं, एक, एक ही फ्री है और एक ही कॉलम फ्री है। रो कौन सी फ्री है अपनी, ये वाली, कॉलम कौन सी फ्री है अपनी, ये वाली, ठीक है। बट अपना क्या हो रहा है कि इस रो का ये वाला कॉलम ब्लॉक्ड है, ठीक है, और इस वाली, इस वाले कॉलम का ये वाली रो ब्लॉक्ड है, मतलब ये वाला ब्लॉक्ड है। तो अपना क्या हो रहा है कि अपना यही एरिया बच जा रहा है जो कि वन इंटू वन टू है, मतलब one into one equals to one है गाइस, सॉरी, ठीक है। तो वो अपना ये है और वो इससे इन दोनों से इजीली हो रहा है क्योंकि जो अपना जितनी रोज फ्री थी और जितनी कॉलम्स अपने फ्री थे उन दोनों को इंटू करने से ये पूरा कॉमन एरिया ही आएगा, ठीक है।
तो ऐसे ही अपना क्वेश्चन सॉल्व होगा। एक बार अपन इसकी अप्रोच देख लेते हैं। तो इसकी अप्रोच जानने के लिए अपन ने क्या किया, सबसे पहले तो अपन ने देखा कि अगर के ज़ीरो है तो अपनी पूरी की पूरी ग्रिड ही फ्री है, कुछ भी ब्लॉक करने को कोई Enemy है नहीं, इसलिए अपन ने N M into N return कर दिया। नहीं तो फिर अपन ने दो वेक्टर्स बनाए, मतलब दोनों वेक्टर्स एरे ही होते हैं, ठीक है। तो एक तो वेक्टर बनाया अपन ने रो का, ठीक है, जिसको अपन ने एन से, मतलब जितनी अपने पास रोज हैं उनसे इनिशियलाइज कर दिया, मतलब उतने साइज का अपन ने रो बनाया है और उन सबको ज़ीरो से इनिशियलाइज कर दिया, ठीक है। सिमिलरली अपने पास जितने भी कॉलम्स थे उस साइज़ का एक एरे बना दिया, उसको ज़ीरो से इनिशियलाइज कर दिया, मतलब ये वाला जो पूरा रो था ये पूरा ज़ीरो से इनिशियलाइज होगा, ठीक है, और ये जो पूरा कॉलम था ये भी ज़ीरो से इनिशियलाइज होगा, ठीक है। फिर अपन ने क्या किया, अपन ने जहाँ पे भी Enemy खड़ा था उसके कोरिस्पॉन्डिंग रो पे माइनस वन कर दिया और उसके कोरिस्पॉन्डिंग कॉलम पे माइनस वन कर दिया। इधर रो की वैल्यू से माइनस वन और कॉलम की वैल्यू से अपन ने माइनस वन क्यों किया है, क्योंकि अपना इधर वन बेस्ड इंडेक्सिंग चल रहा है, ठीक है। ये थ्री कॉमा थ्री की जगह अगर टू कॉमा टू होता जो कि इधर था, मतलब अपन ने जीरो बेस्ड इंडेक्सिंग फॉलो की होती तो ये टू कॉमा टू वाली पोजीशन पे होता Enemy, लेकिन अपना थ्री कॉमा थ्री पे गिवन है, मतलब अपनी वन बेस्ड इंडेक्सिंग चल रही है और अपने ये जो सारे एरेज होते हैं ये जीरो बेस्ड इंडेक्सिंग पे काम करते हैं, ठीक है। इसलिए अपन ने माइनस वन कर दिया ताकि अपनी one based indexing zero based indexing में कन्वर्ट हो जाए, ठीक है। उसके बाद अपन ने जहाँ पे भी Enemy खड़ा था उसके कोरिस्पॉन्डिंग रो पे माइनस वन कर दिया, उसके कोरिस्पॉन्डिंग कॉलम पे माइनस वन कर दिया, मतलब अपना इधर माइनस वन हो जाएगा, इधर माइनस वन हो जाएगा, इधर Enemy खड़ा था तो इधर माइनस वन हो जाएगा और इधर माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। बाकी सब जगह ज़ीरो रहेगा। तो अपन को पता चल गया कि अपना Enemy कहाँ कहाँ पे खड़ा है, उस, उस जगह पे रो को और कॉलम को अपन ने ब्लॉक कर दिया। अब अपन ने क्या किया, सबसे पहले अपन देख रहे हैं कि मैक्सिमम रोज कितने एक साथ फ्री हैं, ठीक है। तो वो अपन स्टोर करेंगे मैक्सिमम रोज के अंदर कि कितने मैक्सिमम रोज अपने पास कंटिन्यूस में फ्री आ रहे हैं, ठीक है। उसको कैलकुलेट करने के लिए क्या किया, अपन ने पूरे रो वाले वेक्टर में से इटरेट किया और अपन ने देखा कि जहाँ पे भी अपना रो माइनस वन नहीं आ रहा है, मतलब रो की वैल्यू माइनस वन नहीं आ रही, जहाँ पे भी Enemy अपना खड़ा नहीं है, वहाँ पे एक कोई से भी वेरिएबल को प्लस प्लस करते जाओ, ठीक है। जैसे अपन ने कोई भी काउंट ले लिया, उसको प्लस प्लस करते जाएंगे जहाँ पे भी रो अपनी माइनस वन नहीं हो रही है। तो अपनी रो कहाँ पे माइनस वन नहीं हो रही है, यहाँ पे सबसे स्टार्टिंग में माइनस वन नहीं हो रही, तो अपन ने प्लस कर दिया, ठीक है। तो ज़ीरो से वो वन पे आ गया। फिर अपन ने देखा।
कि अपना जो मैक्सिमम रो है वो छोटा है अपने इस इससे काउंटर से। तो अपन ने क्या किया, अपने मैक्सिमम रोज के अंदर वन को डाल दिया, ठीक है। फिर अपन ने वापस देखा कि यहाँ पे भी ज़ीरो है, माइनस वन <coughs> नहीं है, तो अपन ने क्या किया, अपन ने अपने काउंटर को प्लस प्लस करके टू कर दिया, ठीक है। फिर अपन ने देखा कि अपनी वापस मैक्सिमम रो अपने काउंटर से छोटी है, तो अपन ने क्या किया, इसको भी टू कर दिया, मतलब अपने काउंटर के इक्वल कर दिया। फिर अपन वापस इटरेट किया तो अपना इधर माइनस वन आ रहा है, तो अपन ने क्या किया, अपने काउंटर को ज़ीरो कर दिया, काउंटर को ज़ीरो कर दिया। इस बार अपन ने देखा कि अपनी मैक्सिमम रोज ऑलरेडी बढ़ी है अपने काउंटर से, इसलिए अपन ने कुछ भी इफेक्ट नहीं डाला इसके ऊपर। फिर अपन ने वापस इटरेट किया तो माइनस वन था, इसलिए अपन ने ज़ीरो ही रखा इसको, ठीक है, और अपना लूप खत्म हो जाएगा इधर। तो अपने पास मैक्सिमम रोज कितनी आ गई लास्ट में, टू। सेम ऑपरेशन अगर अपन कॉलम के साथ करें तो इधर इस बार एम हो जाएगा मैक्सिमम कॉलम्स, ठीक है। तो इस बार मैक्सिमम कॉलम्स अभी ज़ीरो है और अपना काउंटर भी अभी ज़ीरो है, ठीक है। फिर अब जब अपन ने स्टार्ट किया इटरेट करना तो फर्स्ट पोजीशन पे अपना माइनस वन नहीं है, तो अपन क्या करेंगे, काउंटर को प्लस प्लस कर देंगे। और अगर काउंटर की वैल्यू मैक्सिमम से बड़ी है तो अपन क्या करेंगे, मैक्सिमम को काउंटर के इक्वल कर देंगे, ठीक है। तो अपन ने मैक्सिमम रोज मैक्सिमम कॉलम्स को काउंटर के इक्वल कर दिया। फिर अपन ने वापस इटरेट किया तो देखा इधर माइनस वन आ रहा है, तो अपन ने काउंटर की वैल्यू को ज़ीरो कर दिया, ठीक है। फिर इधर मैक्सिमम की वैल्यू काउंटर से बड़ी थी, इसलिए अपन ने मैक्सिमम की वैल्यू को चेंज नहीं किया। फिर अपन ने वापस इटरेट किया, ज़ीरो आ रहा था, तो अपन ने काउंटर की वैल्यू को वापस से वन किया। फिर देखा कि दोनों की वैल्यू बराबर है, इसलिए अपन ने चेंज नहीं किया है। फिर ये माइनस वन आ गया तो इधर फिर अपन ने ज़ीरो कर दिया। फिर अब ज़ीरो ही आ रहा है हर जगह, तो अपन क्या करेंगे, वन रखेंगे इसको इधर, मतलब इस वाले कॉलम पे ये वन हुआ, ठीक है, वन और वन इक्वल था तो अपन ने मैक्सिमम को चेंज नहीं किया। फिर अपन ने वापस देखा तो टू आ रहा था, तो अपन ने मैक्सिमम की वैल्यू को टू कर दिया काउंटर के बराबर। फिर अपन काउंटर के बराबर करते करते थ्री, फोर और फाइव तक पहुँच जाएँगे, ठीक है। तो अपने मैक्सिमम कॉलम की वैल्यू क्या है फाइव, और मैक्सिमम रो की वैल्यू क्या है टू, तो फाइव इंटू टू कितना हो जाएगा टेन, और टेन ही अपन ने मतलब maximum row into maximum column अपन ने रिटर्न कर दिया। तो यही अपनी सिंपल सी सोल्यूशन थी। होप आपको ये सोल्यूशन समझ आया होगा। अगर आपको ये सोल्यूशन समझ आया और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। एक बार अपन देख भी लेते हैं कि क्या ये सोल्यूशन एक्यूरेट है। तो हाँ, ये सोल्यूशन एकदम एक्यूरेट है, मतलब आप इसको पूरा फॉलो कर सकते हैं। Thank you so much. अगर आपको कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन करिएगा। And thanks for watching.